करने जा रहे हैं थोड़ा सा डिफरेंट यह वीडियो जरूरी होने वाली है आपके लिए भी और मेरे लिए भी तो लेट्स गेट सटर्टेड कि इस वीडियो में करने क्या जा रहे है इस टाीम पीरेड में हमारे स्कूल में प्रोजेक्ट सम्मिशन का टाइम हो चुके फिजिकिस में प्रोजेक्स हमें बनाके देने हैं क्टेग्रीष जो हमारे Öz Doll project हमारा physics इन में जो हमें पढ़ाय जा रहा है इन से रिलेटन प्रजीक्स जो हमारा transformer हो गया हमारा full wave rectifier हो गया हाफ-wave rectifier हो गया हमारे हो गया क्याक्या goes गए and gate द्रोगेट होते तो इसी से यह project की कीमत जो है थोड़ी सी जादी होती है जादी कि शरुद्न ne में माख से सेंस में क्योंकि यह तो उसी के लिए करना कहीं है एस वीडियो में है दो देखो भाई दो चीज होती है अगर आप यह प्रोजेक्ट को एक मार्केट से खरीबते हो तो तकरीबन 100 रुपे क्या स्लास का मिलता है अगर मैं फुल वेव रेक्टिफायर आज मैं बना रहों तो उसके बारे में मैं आज बाग करूँगा तो फुल वेव रेक्टिफायर 100 रुपे का मिलता है मार्केट से कीमत बनाने की कीमत जितने का समान लगता है वह चार रुपे का समान खाली चार रुपे का समान इस प्रोजेक्ट में लगता है दूसरी बात यह जो एक्जामिनर सामने आपके बैठा होते हैं ना वह हरसाल डिएल यंकरता बच्चे के साथ उसको मालूम है कौन सा ब्रोजेक्ट रेडीमेंट रॉसक étant आपने हाथ से तो वह अलग सा correlation डालता है तो वह यह थी में प्रोजेक्ट में अगर आप दो भीजा जगे 18-15 marks देगा क्योंकि दिखने से उसको पज़ा चल जाता है और जो आपने खुद बनाए होगा अगर वह गलत भी बनाए होगे तो भी आपको 20 marks देगा क्योंकि उसको यह दिखाई पड़ता कि बच्चे ने मेहनत की है तो इस वजे से यह वीडियो मैं बना रहा हूं र्क्टिफायर बना रहा हूं जैसे यह प्रोजेक्ट आपको Examiner के सामने जाए गा उंपको देखके समझाएगए बंदे में कुछ तो अलग बात है वह देखके समझेका क्यूंकि फूल ब्रिज रेक्टिफायर हमारे कौर्स में नहीं होता है एक एडवांस होता है दिखा दूँ यह चोटा सा डायोड होता है यह मैंने निकाला जनरली आपको यह चीज आपको मिल दाएगी जो पावर एडॉप्टर होते हैं उनके अंदर जरूर से मिल दाएगे चार पीस तो मिलते ही होते तो आप कहीं से भी निकाल सकते हो अभी मैं आपको दिखा काऊंँ सोल्डिंग की सारी बेसिक टिप्स जो भी तरीके होते सोल्ड करने के सब सारे डिटेल्स मैंने बता दिया पिछली वीडियो है मेरी एंड में एक काल आएगा उसमें आप क्लिक कर दियो आप सीधे उस वीडियो में पहुच जाओगे हैं तो बनाना स्टार्ट करते हैं एक कैनेक्शन डाइग्राम के कॉल्डिंग है इसको हमें सोल्ड करने और बहुत ही सिंप्ली वे में बनाएंगे बहुत सरदर्द होगा डाइग्राम में आपको पिन अप कर दूँगा उपर और डिस्क्रिप्शन में भी कर दूँगा अभी करते समय दिखा दूगा तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं तो नेक्ट मैं आपको डायोट के बारे में पहले इंट्रेड्यूस करा देता हूं कि डायोट है क्या यह ज ये सिंगल से गनींग ये मैं आपको दिखाऊं तो एक लाइनिंग आपको को देख स्ट्राइप में कैसे करते हैं आपने डायोट का सरकिट डाय ग्राम को चशें प्रकार है तो यह जो डायोड में यह लाइन निक्शन ey ब्रिघ करना एक चारों करते हुए तो ब्रिज में हम एक डाइओट को ऐसे रखेंगेråब एक फेसिंग फ्रन वाली जो इस टाइप से फिर डाइओट को दूसरी भी इसके फ्रंट में मलब फ्रंट फ्रंट मूँ मूँ जोडएंगे डायोट का दो मूँ जोड़ देंगे और दो गार जोड़ देंगे डायोट की हैं तो ये दो मूं हो गए डायोट के ये दो डायोट का फीचे का हिस्सा हो गया डायोट के दो ऐसे फीचे हिस्से को जोड़ देंगे तो हम पहले ऐसा ऐसे करके जोड़ देंगे फिर हम इन दो हिस्सों को ऐसे करके घुमा देंगे मतलब कुछ इस तरीके से हैं और इनको इस से जोड़ देंगे और इस वाले पॉइंट को इससे जोड़ देंगे यह connection डाइग्राम आप देख रहे हो यहां पर connection करके करके इनको ऐसे करके जोड़ देंगे तो यह हमारा बन जाएगा एक डायोड का ब्रिज तो हमें ऐसे करना है जल्दी से सोट कर लेता है यह दोनों face side है तो इसको हम सोल्ड कर लेता है की वह से सकते हैं तो इसको मैंने सोल्ड कर लिया यह ज़लती मत करना देखो मैंने यह कि दोनों facing को अलग-अलग कर दिया ठहुआ कीक यह दीगे हैं यह अगि मैंने कर दिया फिर मीक्री इसको लकड़ ये लिजल्दी कर देता हूं दोनों front इससे को करना था फ्रेंक्टरन इससे को दूनों को जल्डी से कर देते हूं यह हो गया मैंने दोनों डायोट की फ्रंट हिस्सय को आपसमें सल्ड कर दिया अब हम दोनों डायोट के बच्येवे दो डायोट के बैक हिस्सय को सोल्ड करेंगे यार फिर वही गलती हो गई पागल हूं क्या मैं सीधा कीज़ेगा आप मैं बैक बैक और फ्रेंट फ्रेंट करना पहला स्टेप क्या कर रहा हूं ठीक है फाइनली मैंने कर लिया यह भी हम अब हम दोनों डायोड को इस टाइप से जोड़ेंगे तो नेक्स्ट टैप पर लोग ध्यान देना यह हमने दोनों बना लिया डायोड फेस जोड़ा हुआ दो डायोड के फेस जोड़े वे और दो डायोड के गाण जोड़े वे अब हमें नेक्स्ट टैप पे इन दोनों डायोड को ऐसे करके सोल्ट करना है इस टाइप से सोल्ट करना है तो फेस वाला हम तो अब जादू क्या हुआ यह चार डायोट से मिलके हमारे एक फुल ब्रिज रेक्टिफायर बन चुका है हमारा प्रोजेक्ट बस इतने ही सा था यही हमें बनाना था अब करना क्या है, होता क्या है डायोट के यह पार्ट है फेस वाला पार्ट और जी वाला जो पार्ट है इन दोनों पार्ट से हमें Dc Voltage मिलेगी अधि यह पार्ट और यह पार्ट और जो ऊपर वाले, बीच बीचवाले टर्मिनल है ना इसमें हम डालेंगे हम अपनी क्या क्या थे हैं इसी वोल्टेज तो इन दोनों पर डालेंगे यहां से दीषी मोल्टेजवड होटेंड हो जाएगी तब्समर्किंग दाना भी यहां तो और में यूज कर रहा हूं एसी वाले पर इन दोनों पर और एक इन दोनों पर जोड़ूंगा तो वो कर लिता है पहले कि अब सेकंड्स जो हमारे यह ब्लू आरा वायर है इसको आउट्पुट सूर्स में करेंगे जो हमारा यह दो टर्मिनल्स होगे एक यहला और एक यहला टर्मिनल जिस्वें कर देते हैं तो हमारा फॉल ब्रिज रेक्टिफायर कम्प्लीट हो चुका है एक छोटा सा काम बाग की है छोटा सा काम क्या सजाने का वह मैं आपको बताऊंगा क्योंकि मुझे मालूम है वह काम आप मुझे से लाख गुना ज्यादा बढ़िया कर सकते हैं फिलाल मैं सैंपल दिखा दूँगा मैं अपने प्रोजोट को किस ट्राइब से बना रहा हूं तो मैं कार्बोल डूँगा उस पर बनाऊंगा मैं तो वह मैं बनाने के बाद आपको सजाने का ट्राइब किया है मुझे मालूम है बहुत घटिया सा सजा अभी मैं दिखाता हूं आपको और तो मैंने यह बनाए है मैंने किया क्या है देखो एक लंबी सी मैंने यह क्या कहते है कार्बोल टाइप की शीट ली है ठीक इसमें मैंने अपना रेक्टिफायर को होड इनपट में लिख दिए हमारा क्या कहते है तूट्वेंटी वोल्ड से लिखें 550 वोल्ड जो हमारा रेगुलर पावर्ट सप्लाई आती है और डी सी के तरफ अभी मैंने नहीं लिखा अभी मैं लिखूंगा इसको क्योंकि टेस्टिंग करने के बाद जो सबसे यार मुझे साइवत क्यों को क्योंकि मोश्च प्रॉब्ली मेरा जतने भी प्रॉजेट्ट करने से फ़हलों मोज़ेंगे तो यार करने से पहले वह वो टेस्टिंग करने से पहले यार एक रिक्वेस्ट आप इस वीडियो को भाई लाइक मार दो लाइक मारने से क्या होता है मुझे एक दिल को शकून मिल जाते कि आप जो सामने बैठे उसको थोड़ा तो पसंदार है मेरी वीडियो मेरी महनत का कुछ तो रिजल्ट निकल रहा है और कोई भी टाइप की प्रॉब्लम हो इस ट्रोजेक् कि चलिए यार बाकी अगर आप मेरी आवाज यह पहली बार सुन रहे हो सब्सक्राइब करो ना यार किस बात का इंतिजार है सब्सक्राइब करो चलो इसको मैं सेटप बैठा के आता हूं पूरा सेटप बैठा लेता है उसके बढ़त करते हैं कि क्योंकि यार क्या बताऊं चलो करते हैं किया क्या मैंने यह था हमारा यहां से दो मैंने वायर मुटा सा कर लिए वायर्स को ऐसे मोटे मोटे दो वायर्स और और एक चीज मैं बताना को भूलिया था यह मत सोचना डीसी करेंट अगर आउटपुट आ रही है तो आपको करेंट नहीं लग और इवन 30-40 वोल्ड भी डीसी को चूओ गे ना तो आपको करेंट नहीं लगेगा हलका से टिंग लिंग लिंग गुद गुदी सा लगेगा लेकिन इतने हाई वोल्टेज में भी करेंट लगता है हां एसी करेंट के मुकाबले करेंट जो आपको फीर होगी वह कम होगी ले ईसी में लगा रहा हूं सब पैसी वोल्टेज पे अनफॉर्चिनेटली अभी मेरे घर पर जो वोल्टेज आ रही हो थोड़ी जादी हरी यह नहीं हमारे घर पे थोड़ी जादी से आ रही है यह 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 बिगए टूफिटो यह वोल्ट अगर आप देख पा रहे हो 258 257 ऐस तो सार्ट ओर्ड जहिल पाएगा देखते हैं वो तो लगाने पर पता चलेगा तो अभी मैं लाइट कर देता हूं आफ कि तार को लगा दिया मैंने अंदर कि को यहां रखते हैं कि ठीक सब त्यार है कि यार कोई आके चला दो यार को मुझे कसम से ना मैं मैं दिखते हैं जो बच गया एक चल रहा है कोई दिखकर नहीं कि अब में टेस्ट करने डिसी वोल्टेज तो मुझे मालू मैं 200 से हाँ मुझे मालू मैं 200 वोल्ट से तो उपर आईगी आईगी डीसी तो मैं डीसी वोल्टेज में तक्रीबन 1000 वोल्ट पर मैं लगा दे रहा हूं ताकि मेरा प्यारा मल्टीमिटर ना मरे और बिना चुए इसको प्यार से मिजर करते हैं देखे कितना आता रही है हाँ वाव यह चल रहा है तो आप देख सकते हो मैं कैसे दिखाऊं कैसा आपको ट्राइ करता हूं मैं कि अगर करेंट लगा ना मुझे तो अच्छा नहीं होगा देखो यही नहीं पसंद है मुझे फैंस की आँख एक बार करेंट खा के आ गया हूं मैं कॉंग्रेचुलेशन्स टु मी यारे एक हाथ से काम कैसे करो मैं दिखाना तो ही है कोई और नहीं है तो यह रामसर रामसर भोका तो साले को देखो बाई लोग जल्दी देख लो जल्दी देखो हमारे पास तो यही था कॉंग्रेचुलेशन्स हमने टेस्टिंग कंप्रीट कर ली हमारा प्रोजेक्ट हो गया बढ़िया है हटो भाई तो करेंट लग गया मुझे तो भाई अब देखो करते हैं क्या हमारी अप्लाइंस होते हैं कम वोल्ट में चलते तो उसके लिए लिए वोल्ट करते हैं था तो अब हम यहां पे लिए लेटे आगर रही है तो अब हम यहां पर लेटे है और हम यहां पहले आहँ रहा था दो सो तीस वोल्ट डीसी आउटपट पे हमने लिख लिया 230 वोल्ट डीसी तो हमारा अपे हटो यार तो हमारा काम कंप्लीट हो गया है तो यह हमारा छोटा सा था प्रोजेक्ट आप अब यार सब्सक्राइब कर दो यार इतना करेंट खाता हूं यार कुछ तो इज्जत रखो तो भाई इस वीडियो में इतना ही ठीक मिलते अगले संडे को अगले संडे को लाते कुछ नया जुगाड़ और तब तक ले पुरानी वीडियो देखो यार और सबस्क्राइब करो यार अगर तुम इस चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब बटन हो उसमें रेक्टिफायर मारो या करेंट लगाऊ बस क्लिक कर दो और चलो बाई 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 टाटा